तो चलिए जी, सुबह के बज रहे हैं छः और मैं भी जो है आ गई हूँ किचन में। अब फटाफट जो है बच्चों का लंच बना के रेडी कर देती हूँ। तो मैं ना आज बच्चों को पनीर सैंडविच दूँगी और उसके लिए मैंने पनीर लिया है। तो ब्रेड को जो है, ब्रेड के जो कॉर्नर्स होते हैं ना, इनको कट कर लेते हैं। हालाँकि मुझे तो अच्छे लगते हैं, मैं तो खा लेती हूँ। और मॉर्निंग का जो शेड्यूल होता है यार, इतना हेक्टिक होता है ना, बनाने से ज़्यादा ना ये सोचने में टाइम लगता है कि क्या बनाएँ क्या बनाएँ। और जो है फिर मेरे बच्चे मेरे बच्चों के साथ तो पता है क्या, अगर जैसे रोटी सब्जी बनाओ या कुछ ऐसा हो ना, तो एक खाएगा एक नहीं खाएगा। सोना तो खा लेती है लेकिन आरव बिल्कुल भी नहीं खा पाता रोटी सब्जी। तो इस वजह से जो है मुझे मतलब पूरे दिन के खाने में से बच्चों का लंच बॉक्स डिसाइड करना बहुत मुश्किल होता है। तो आज मैं सोच रही हूँ कि सैंडविच ही बना देती हूँ। तो और सैंडविच में भी ना इनको पता है क्या है, प्याज भी नहीं होना चाहिए, टमाटर भी नहीं होना चाहिए, खीरा भी नहीं होना चाहिए, कुछ नहीं होना चाहिए। बस अगर आलू की टिक्की है तो वो तो बर्गर में ले जा लेते हैं, सैंडविच भी इनको प्लेन ही चाहिए, यहाँ तक कि प्याज भी नहीं चाहिए। तो फिर मैंने ना पनीर को इस तरीके से ग्रेट किया है और अब मैं इसको डाल देती हूँ। और इसमें भी मुझे थोड़ा डाउट है कि आरू खाएगा या नहीं खाएगा, क्योंकि सोना तो खा लेती है लेकिन उसका बड़ा झंझट है। तो जो है बारीक वाले उसमें मैंने इस तरीके से इसको ग्रेट कर दिया। और आप लोगों को ना मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं, I hope अच्छी लगती होंगी। अगर अच्छी लगती है तो उसके लिए thank you so much. अगर आपको कोई भी वीडियो अच्छी लगती है ना तो उस वीडियो को प्लीज़ शेयर ज़रूर किया कीजिए। अब जो है मैंने यहाँ पर इस तरीके से ये पनीर रखा है और इसको थोड़ा-थोड़ा फैला दूँगी, ये देख सकते हैं। और अगर ना बच्चे जैसे रोटी सब्जी ले जाए तो एक ही बार का हो जाता है यार, मॉर्निंग में एक साथ बना दो। इसीलिए मुझे ना ब्रेकफास्ट बनाने में टाइम लग जाता है, पहले अलग से बनाओ फिर उसके बाद अपने लिए बनाओ, तो ये चीज़ बड़ी <laughs> मुश्किल हो जाती है। तो इस तरीके से मैंने इसमें जो है पनीर लगा दिया है और अब इसमें मैं थोड़ा सा जो है ऑरिगेनो डालूंगी और सोना वाले में थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डालूंगी। और फिर मैंने यहाँ पर लगा ली है चीज़, तो चीज़ की वजह से इसका जो टेस्ट है बहुत अच्छा आएगा। और इस तरीके से भी आप लोग जो है मतलब अगर दो सैंडविच भी दोगे ना बिना कट करे तो मतलब काफ़ी हो जाता है बच्चों के लिए, लंच के लिए इनफ होता है। फिर एक साइड टिफ़िन तो होता ही है, फ्रूट्स वगैरह, तो इस वजह से जो है इसलिए मैंने इनको कर दिया है मौज सॉरी ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स वगैरह इसमें मैंने डाल दिए हैं। आरू को ऑरिगेनो ज़्यादा पसंद है और सोना के लिए हल्का फुल्का चिली फ्लेक्स चल जाता है। अब जो है हम ये देख सकते हैं कि थोड़ा चिली फ्लेक्स मैं और डाल रही हूँ, तो इनसे काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाता है। और जो है आज दिन में मैं ना राजमा बनाऊंगी, इसलिए मैं राजमा पहले ही बॉईल करके रख दूंगी। तो दूसरी जो स्लाइस है ब्रेड की उसमें मैं मेयोनीज़ अप्लाई करूँगी। <laughs> अप्लाई में मेकअप वाली लैंग्वेज बोल रही हूँ, पता नहीं क्यों वही आ जाता है मेरे मुंह में ना। मेयोनीज़ लगाऊंगी।
और पहले ना मेरे बेटे को मेयोनीज़ पसंद नहीं थी, लेकिन अब उसको अच्छी लगती है मेयोनीज़। कई बार जो है मेयोनी रोटी भी ले जा लेते हैं तो उसका भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और जो है आजकल मैंने काफ़ी दिनों से उसको न्यूटेला नहीं दिया, तो बीच में उसके दांतों में थोड़ा दिक्कत हो रही थी, इस वजह से मैंने उसको अवॉइड किया है। और कुकिंग से रिलेटेड कोई भी सजेशन, कोई भी इंफॉर्मेशन आप लोग मुझे देना चाहते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा लगेगा। प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँ या फिर डीएम में बताएँ। कुछ भी सजेशन आप लोग अपनी तरफ से देना चाहोगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। अब देखिए इस तरीके से मैं ये पैन में, लाइनिंग वाले पैन में इनको सेकूँगी और इससे ना इसमें बहुत ही अच्छी लाइंस होंगी और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी ये सैंडविच बनेंगे। देखिए दिखने में कितने अच्छे लग रहे हैं ना, नॉर्मल पैन में इतना अच्छा लुक नहीं आता। देख सकते हैं बहुत अच्छी और एकदम क्रिस्पी ये बन रहे हैं। अब मैंने इनको कट भी कर लिया है, घर में तो मैं बिना कट करे ही दे देती हूँ, लेकिन जो मैं लंच बॉक्स आज देने वाली हूँ ना उसमें ये नहीं आएगा इस तरीके से ना पूरे बड़े-बड़े। तो ज़्यादा बॉक्सेस वाले लंच बॉक्स का ये एक नुकसान भी होता है कि कोई ऐसी चीज़ नहीं आ पाती इसमें ना जो थोड़ा साइज़ में बड़ी हो। अब जो है मैं लंच बॉक्स रेडी करूँगी और उसके बाद जाएंगे दोनों बच्चे स्कूल। तो बच्चे तो आज तो खुश होने वाले हैं भाई, आज उनको उनकी फेवरेट चीज़ें जो मिल गई है। और इस वाले लंच बॉक्स में ना मुझे बड़ी दिक्कत होती है यार कि ऐसा कुछ दूँ, जैसे रोल बना के देना हो कभी ना सब्जी वगैरह के साथ रोल, तो वो भी नहीं आता इसमें, फिर रोल भी कट करके देना पड़ता है। इसमें बस उटपटांग चीज़ों के लिए सही है ये। तो ये देखिए मेरे को दो उसमें रखना पड़ा, फिर देख सकते हैं दो इसमें और दो इसमें, मतलब दो स्लाइस उसमें, दो स्लाइस उसमें। और जो बड़े वाले लंच बॉक्सेस होते हैं ना उनमें आ जाता है। अब जो है मैं इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा चीज़ें भी रखूँगी और जिससे कि बच्चों को जो है थोड़ा सा अपना जो लंच बॉक्स है वो यमी लगे। और दो मैंने यहाँ पर ओरियो रखे हैं और दो नहीं तीन रखे हैं। और उसके बाद जो है साइड वाला बच रहा है तो उसमें मैं थोड़ा सा एप्पल काट के रख देती हूँ। मेरे साथ अक्सर क्या होता है कि जैसे मैं एक साइड टिफ़िन देती हूँ ना फ्रूट्स वगैरह के लिए, तो मेरे बच्चे क्या करते हैं एक ही टिफ़िन खाते हैं। कई बार ऐसा होता है कि फ्रूट्स घर ही लेके आ जाते हैं और जो है इसलिए मैं आज इसी में दे रही हूँ, एटलीस्ट दिखेंगे तो खा तो लेंगे कम से कम। तो ये भी बड़ी दिक्कत होती है। और अगर लंच बॉक्स फिनिश ना किया हुआ होना तो फिर बहुत गंदा लगता है। ऐसे होता है कि यार इन्होंने खाया नहीं, भूखे रह गए होंगे। अब जो है ये रहा आज का lunch box, lunch box of the day. तो आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।